नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, Silver Bells Mansarovar Palanpur school के ऑनलाइन एजुकेशन प्रोग्राम में आपका हार्दिक स्वागत है। बाल मित्रों, आज हम standard ninth subject Hindi topic भाषा विज्ञान मतलब व्याकरण विभाग अ साइंस ऑफ लैंग्वेज, उसके अंदर कर्तृवाचक संज्ञाएं इस टॉपिक का हम अभ्यास करेंगे। पहला प्रश्न कि सर कर्तृवाचक संज्ञा मतलब क्या? तो कर्ता का बोध कराने वाली संज्ञा को कर्तृवाचक संज्ञा कहते हैं। I repeat, कर्ता का बोध कराने वाली संज्ञा को कर्तृवाचक संज्ञा कहते हैं। दूसरा क्वेश्चन, सर संज्ञा मतलब क्या? संज्ञा मतलब नाम, निशानी, सिंबल। अगर किसी का नाम विश्वास है तो विश्वास व्यक्तिवाचक संज्ञा है, बराबर। तो इस संसार के अंदर ऐसा कोई भी नहीं है जिसका नाम ना हो, बराबर। तो नाम, निशानी, सिंबल मतलब संज्ञा। कर्तृवाचक संज्ञा मतलब कर्ता का बोध कराने वाली संज्ञा को कर्तृवाचक संज्ञा कहते हैं। ये टॉपिक बिल्कुल इजी है, आप ध्यान से सुनना और ध्यान से देखना, आपकी समझ में आ जाएगा। तो देखते हैं फर्स्ट, पाप। तो पाप कौन करता है? पापी। तो ये कर्तृवाचक संज्ञा हुई पापी। नेक्स्ट, सेवा। तो सेवा कौन करता है? सेवक। नेक्स्ट, गायन। तो गायन कौन गाता है? गायक। नेक्स्ट, देखना। तो कौन देखता है? दर्शक। नेक्स्ट, झूठ। तो झूठ कौन बोलता है? झूठा। नेक्स्ट, कहानी। तो कहानी की रचना कौन करता है? कहानीकार। नेक्स्ट, जन्म। तो जन्म देने वाले को क्या कहते हैं हम? जन्मदाता। तो जन्मदाता है वो क्या है? कर्तृवाचक संज्ञा। आपको कौन क्वेश्चन करना है आपको आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं विचार। तो विचार कौन करता है? विचारक। भक्ति। तो भक्ति कौन करता है? भक्त। तो भक्ति का कर्तृवाचक संज्ञा क्या होगा? भक्त। नेक्स्ट, डाका। तो डाका कौन डालता है? डाकू। नेक्स्ट, खोज। तो खोज कौन करता है? खोजी।
नेक्स्ट लेख। तो लेख कौन लिखता है? तो लेखक। तो लेखक जो है वो क्या है? कर्तृवाचक संज्ञा है। नेक्स्ट ध्यान। तो जो ध्यान करता है उसको हम क्या कहते हैं? ध्यानी। तो ध्यानी क्या है? कर्तृवाचक संज्ञा। नेक्स्ट मूर्ति। तो क्या होगा? मूर्तिकार। अब तो आप खुद सोचो, हम्म? सोचकर आप आंसर दो मन ही मन में। जैसे स्वार्थ, तो स्वार्थ कौन रखता है? स्वार्थी। नेक्स्ट देखते हैं गीत। तो गीत का क्या होगा? गीतकार। नेक्स्ट प्रबंध। प्रबंध मतलब व्यवस्था। तो प्रबंध करने वालों को क्या कहते हैं? प्रबंधक। नेक्स्ट चित्र। चित्र जो ड्रॉ करता है उसको क्या कहते हैं? चित्रकार। तो चित्रकार क्या है? कर्तृवाचक संज्ञा। नेक्स्ट सहाय। तो सहाय जो हमको देता है उसको क्या कहते हैं? सहायक। नेक्स्ट घूमना। तो जो घूमता है उसको क्या कहते हैं? घुमक्कड़। नेक्स्ट निर्माण। जो निर्माण करता है उसको क्या कहते हैं? निर्माता। नेक्स्ट नियंत्रण। जो नियंत्रण रखता है उसको क्या कहते हैं? नियंत्रक। नेक्स्ट संगीत। तो संगीत कौन रचता है? संगीत का सर्जन कौन करता है? संगीतकार। तो संगीतकार क्या हुआ? कर्तृवाचक संज्ञा। नेक्स्ट इतिहास। तो क्या होगा? इतिहासकार। नेक्स्ट पूजा। पूजा कौन करता है अथवा पूजा करने वालों को क्या कहते हैं? पुजारी। तो क्या होगा? पुजारी आंसर। नेक्स्ट नाव। नाव कौन चलाता है? नाविक। तो नाविक को क्या कहेंगे? कर्तृवाचक संज्ञा। नेक्स्ट पथ। जो पथ पर चलता है उसे क्या कहते हैं? पथिक। नेक्स्ट अध्यापन। तो अध्यापन कौन कराता है? तो अध्यापक। नेक्स्ट विज्ञान। तो क्या होगा? वैज्ञानिक। विज्ञान मतलब जो साइंस की खोजबीन करते हैं उनको क्या कहते हैं? वैज्ञानिक। नेक्स्ट प्रशंसा। तो क्या होगा? प्रशंसक। नेक्स्ट देखते हैं शिक्षण। तो क्या होगा? शिक्षक। नेक्स्ट देखते हैं निर्णय। तो क्या होगा? निर्णायक। नेक्स्ट डाक। तो डाकिया। डाकिया मतलब क्या? पोस्टमैन। इंग्लिश में क्या कहते हैं? पोस्टमैन। हिंदी में क्या कहते हैं? डाकिया। तो डाक कौन लाता है? डाकिया। तो डाकिया क्या हुआ? कर्तृवाचक संज्ञा। नेक्स्ट रक्षा। तो हमारी रक्षा, जो रक्षा करता है उसे क्या कहते हैं? रक्षक। नेक्स्ट परीक्षा। जो परीक्षा लेता है उसको क्या कहते हैं? परीक्षक। नेक्स्ट गाना।
तो क्या होगा? गायक। नेक्स्ट उपासना, क्या होगा? उपासक। नेक्स्ट उपदेश, जो उपदेश देता है उसको क्या कहते हैं हम? उपदेशक। तो उपदेशक क्या होगा? कर्तृवाचक संज्ञा। नेक्स्ट सुनना, जो सुनता है उसे क्या कहते हैं? श्रोता। तो श्रोता क्या हुआ? कर्तृवाचक संज्ञा। नेक्स्ट जादू, तो क्या होगा? जादूगर। तो मीठे बच्चों, इस टॉपिक में हमने सीखा कर्तृवाचक संज्ञा। सबसे पहले संज्ञा, तो संज्ञा मतलब क्या? नाम, निशानी, सिंबल। और टॉपिक क्या था? कर्तृवाचक संज्ञा, मतलब उसकी डेफिनेशन क्या, अवधारणा क्या? कर्ता का बोध कराने वाली संज्ञा को कर्तृवाचक संज्ञा कहते हैं। तो मीठे बच्चों, मैं आशा रखता हूँ, विश्वास रखता हूँ कि ये टॉपिक आपकी समझ में आ गया होगा। अब ये जो टॉपिक जो था उसका होमवर्क आपको किस में करना है आपको पता है। ग्रामर किस में लिखना है? ग्रामर सेक्शन में। तो जो ग्रामर सेक्शन और ऐसे सेक्शन की कंबाइंड नोट बनाई है, एक ही नोट में दो बनाना है, दो मतलब बीच में पार्टीशन करना है। तो ग्रामर सेक्शन में ये टॉपिक आपको लिखना है, टाइटल देना है और इसकी मैं आपको पीडीएफ भेज दूंगा। Thank you, आभार, धन्यवाद।